आज क्वेश्चंस नंबर स्टार्ट कर रहे हैं पैंसठ से। क्वेश्चंस नंबर वन से चौंसठ तक हम करा चुके हैं। एसएससी किरण दस हजार पांच सौ प्लस Geometry type टेन का करा रहे हैं। तो देखिए इस क्वेश्चंस का सॉल्यूशन, सारे क्वेश्चंस आपका एसएससी सीजीएल मेंस वाले क्वेश्चंस अभी चल रहे हैं। तो देखिए इस क्वेश्चंस को कब पूछा गया है, SSC CGL tier two बीस फरवरी दो हजार अठारह, एसएससी सीजीएल मेंस बीस फरवरी दो हजार अठारह का ये क्वेश्चंस है। तो वीडियो पॉज करके पहले खुद बनाने की कोशिश कीजिए, उसके बाद सॉल्यूशन को देखिए क्या इसका सॉल्यूशन आप कर पाते हैं या नहीं। अगर जो नहीं कर पाते हैं तो आप वीडियो को देखिए और कर सकते हैं इसका सॉल्यूशन। तो वीडियो पॉज कीजिए और खुद बनाने की कोशिश कीजिए। देखिए इसका सबसे आपको बेस्ट सॉल्यूशन देने जा रहे हैं। क्या करना है, क्वेश्चन सबसे पहले ध्यान से समझना है। क्वेश्चन में लिखा है दी गई आकृति में, आपको आकृति दी गई है, ये आकृति में दिया गया है कि ए बी आपका व्यास है और सी डी भी आपका व्यास है। दोनों यहाँ पर दिख रहा है कि नब्बे डिग्री पर है, यानी कि दोनों व्यास ए बी और सी डी परपेंडिकुलर है। वो आपका वृत्त का केंद्र है यानी कि सेंटर है। और क्वेश्चन में लिखा है L Q perpendicular A B है। यहाँ पर देख सकते हैं एल क्यू परपेंडिकुलर है किस पर, ए बी पर। फिर लिखा है S R perpendicular C D, S R perpendicular है सी डी पर। आगे क्वेश्चन में लिखा है वृत्त की त्रिज्या पांच सेंटीमीटर है। वृत्त की त्रिज्या कहने का मतलब ओ से सी की लंबाई या ओ से बी की लंबाई या ओ से ए की लंबाई या ओ से डी की लंबाई, ये आपका वृत्त की त्रिज्या आर बराबर पांच सेंटीमीटर दिया है। एस से एम की दूरी आपको निकालना है, ये ये लंबाई आपसे पूछा जा रहा है कितना होगा जो सी एन अनुपात एन डी, सी से एन का अनुपात और एन से डी का अनुपात दिया है दो अनुपात तीन, पी बी अनुपात पी ए दो अनुपात तीन, पी बी दो रेशियो में है तो पी ए तीन रेशियो में है। ये आपका क्वेश्चन था। अब इसका सॉल्यूशन दे रहे हैं। देखिए इसका सॉल्यूशन सबसे बेस्ट यही होगा कि आपको सबसे पहले पता होना चाहिए वृत्त की त्रिज्या पांच सेंटीमीटर है तो वृत्त का व्यास दस सेंटीमीटर का होगा। That means कहने का मतलब हम यहाँ पर रफ में अगर जो करना चाहें, यहाँ पर रफ कि वृत्त की त्रिज्या कितना है, वृत्त की त्रिज्या पांच सेंटीमीटर है तो इसका व्यास कितना हो जाएगा, व्यास आप जानते हैं यानी कि त्रिज्या का दुगना होता है यानी कि दस सेंटीमीटर। और व्यास आपको ए बी वृत्त का व्यास है क्लियरली दिखना चाहिए, यहाँ ए बी आपका वृत्त का व्यास है, ए बी कितना हो गया दस सेंटीमीटर। यहाँ पर हम लिख देते हैं कि ए बी की लंबाई कितना हो गई दस सेंटीमीटर, इसमें तो कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए। ए बी दस, उसी प्रकार से सी डी भी दस है, यहाँ पर आप सी डी भी लिख सकते हैं कितना दस सेंटीमीटर। ये भी इस क्योंकि वृत्त की त्रिज्या पांच सेंटीमीटर तो वृत्त का व्यास दस सेंटीमीटर, पहला कंसेप्ट यूज कर रहे हैं। अब यहाँ देखिए पी बी अनुपात पी ए कितना है दो अनुपात तीन, यानी कि टोटल आपका ए बी रेशियो में कितना हो जाएगा, तो दो यूनिट तीन यूनिट यानी कि पांच यूनिट, तो पांच यूनिट का वैल्यू कितना दिया है दस सेंटीमीटर, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा दो सेंटीमीटर। That means कहने का मतलब पीबी आपका कितना हो जाएगा, दो यूनिट का वैल्यू कितना, एक यूनिट का वैल्यू दो सेंटीमीटर, तो दो यूनिट का वैल्यू दो दूनी चार सेंटीमीटर। उसी प्रकार से हम निकाल सकते हैं पीए, पीए कितना हो जाएगा, पीए हो जाएगा कितना, एक यूनिट का वैल्यू दो सेंटीमीटर, तो तीन यूनिट का वैल्यू दो गुना तीन यानी कि छह सेंटीमीटर। That means कहने का मतलब जो हमने यहाँ पर निकाला है पीबी चार सेंटीमीटर, यहाँ देखिए यहाँ से यहाँ की लंबाई ये आपका पीबी है कितना चार सेंटीमीटर। उसी प्रकार से पीए, पीए कहने का मतलब यहाँ से यहाँ की लंबाई ये आपका पीए है, ये कितना हो गया छह सेंटीमीटर। और आगे देखिए क्वेश्चन में यहाँ पर आपको दिया है सीएन अनुपात एनडी, सीएन अनुपात एनडी भी दो अनुपात तीन दिया है, तो सीएन और एनडी यानी कि सीडी आपका टोटल कितना दस सेंटीमीटर का व्यास है, तो ये दोनों भी पूरा पूरा हम निकाल सकते हैं। तो सीएन भी आपका कितना हो जाएगा चार सेंटीमीटर हो जाएगा, क्योंकि एक यूनिट का वैल्यू दो सेंटीमीटर, तो दो यूनिट का वैल्यू कितना चार सेंटीमीटर। That means कहने का मतलब जो आपका पीबी दो यूनिट है तो सीएन भी दो यूनिट है, यानी कि पीबी आपका चार सेंटीमीटर तो सीएन भी चार सेंटीमीटर। उसी प्रकार से पीए छह सेंटीमीटर हुआ तो यहाँ पर से एनडी भी आपका कितना होगा, एनडी भी आपका होगा छह सेंटीमीटर। इसमें तो कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। That means हम यहाँ पर आपको दिखा देते हैं कि देखिए ध्यान से, सीएन चार सेंटीमीटर मतलब सी यहाँ एन, सीएन की लंबाई यहाँ से यहाँ की लंबाई कितना हो गई, ये लंबाई आपका हो गया चार सेंटीमीटर। उसके बाद एन से डी की लंबाई, that means कहने का मतलब ये लंबाई यहाँ से यहाँ तक की लंबाई टोटल कितना हो गई, एन से डी की लंबाई देख सकते हैं एन डी छह सेंटीमीटर, ये हमने दिखा दिया। अब इसके बाद देखिए क्या करना है, आपने यहाँ पर से ओ से एस को मिलाया है, ओ से इस प्रकार से ए को हमने मिलाया है। अब क्या करना है ध्यान से यहाँ समझना होगा। सबसे पहले ये पीबी आपका चार हो गया और ओबी कितना था, ओ से लेकर बी आपका क्या है त्रिज्या है, ओबी आपका त्रिज्या है, तो त्रिज्या कितना है पांच सेंटीमीटर, देख सकते हैं त्रिज्या कितना है पांच सेंटीमीटर है, तो त्रिज्या पांच सेंटीमीटर है और ये आपका चार है, तो ये कितना होगा एक होगा, तभी आपका टोटल यानी कि चार और एक पांच सेंटीमीटर हो जाएगा ओ से बी की लंबाई। या आप ऐसे भी लिख सकते हैं यहाँ पर कि ओपी बराबर ओपी हम निकालना चाहे तो ओबी में से पीबी घटा देंगे, इस प्रकार से ओबी में से पीबी को घटा देंगे, तो ओबी में से पीबी को हम घटाएंगे तो ओ, आपको दिखना चाहिए ओबी कितना है, वृत्त की त्रिज्या है यानी कि पांच सेंटीमीटर और पीबी कितना है चार सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से ओपी को एक सेंटीमीटर आप लिख सकते हैं डिटेल में, लेकिन आपको डायरेक्ट भी समझ में आना चाहिए कि ये आपका चार है, ये यहां से यहां तक आपका कितना है तो पांच है, तो ये कितना होगा एक होगा, यानी कि ये ओपी की लंबाई हमने एक निकाल लिया। उसी प्रकार से ये लंबाई भी हम निकाल सकते हैं, कैसे, तो देखिए टोटल आपका यहां से यहां तक क्या है, त्रिज्या है, और त्रिज्या टोटल कितना है पांच, और ये आपका चार है, तो ये कितना होगा, एक होगा, यानी कि ये लंबाई भी आपका एक हो गई और ये लंबाई भी एक हो गई। That means यहाँ पर हम ये भी लिख देते हैं, यानी कि ओ एम की लंबाई हमने कैसे निकाला, तो ओ एम के निकाले हैं ओ सी में से एन डी एन सी को घटाए हैं, यानी कि O C minus N C. O C आपका वृत्त का त्रिज्या था कितना, पांच सेंटीमीटर का, और एन सी आपका कितना, एन सी चार सेंटीमीटर है। तो इस प्रकार से हमने एक सेंटीमीटर निकाला ओ एम की लंबाई और ओ पी की लंबाई भी। अब ट्रायंगल में देखिए, ट्रायंगल का नाम हम अगर जो देना चाहें तो यहाँ पर तो नब्बे डिग्री आपको दिख रहा है, पहले भी बता चुके हैं कि ये ए बी वृत्त का व्यास है और सी डी वृत्त का व्यास है, जो दोनों एक दूसरे पर यानी कि परपेंडिकुलर है। क्वेश्चंस के स्टार्टिंग में ही पहला पॉइंट ही आपको लिखा गया है, व्यास सी डी परपेंडिकुलर टू व्यास ए बी, मतलब सी डी व्यास और ए बी व्यास एक दूसरे पर परपेंडिकुलर है। तो इस ट्रायंगल में हम देख रहे हैं, ट्रायंगल आपको ध्यान से देखना है, इस ट्रायंगल को, इस ट्रायंगल को अब आपको देखना है, ये ट्रायंगल आपको दिखना चाहिए। तो इस ट्रायंगल को देखेंगे तो यहाँ पर हम लिख देते हैं समकोण त्रिभुज, इस त्रिभुज का नाम है क्या, ओ बी एस, या आप इस ट्रायंगल को भी देख सकते हैं। मान लीजिए इसको देख रहे हैं, इसमें आपको क्या निकालना है, एस एम निकालना है, तो ये वाला ट्रायंगल ले रहे हैं, इसका नाम ओ एस एन लेते हैं, ओ एस एन। इस ट्रायंगल में देखना है आपको, ट्रायंगल ओ एस एन में। तो यहां पर से क्लियर होना चाहिए सबसे पहला पॉइंट कि क्या क्लियर होना चाहिए, ये आपका क्या है, ओ से सी को हमने मिलाया तो ओ सी आपका क्या हो गया, वृत्त का त्रिज्या हो गया, क्योंकि केंद्र से परिधि पर कोई भी बिंदु मिलाते हैं तो वो वृत्त का त्रिज्या होता है, ये वृत्त का त्रिज्या हो गया। और वृत्त का त्रिज्या कितना है, पांच सेंटीमीटर है, ये तो आपको पहले से पता है, और ये एक सेंटीमीटर है, ये भी आपको पता है। तो यहाँ पर हम निकाल सकते हैं ये एन एस, एन एस कितना हो जाएगा, एन एस हो जाएगा रूट अंडर फाइव का स्क्वायर। क्यों होगा फाइव का स्क्वायर, क्योंकि ये आपका यहाँ पर लंब है, और लंब है तो लंब के सामने वाले भुजा कर्ण होगी, यानी कि आपका रेडियस पांच सेंटीमीटर है जो कर्ण है, तो कर्ण का स्क्वायर माइनस ये लंब का स्क्वायर बराबर ये आपका एन एस निकल जाएगा, यानी कि फाइव का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर, तो पच्चीस माइनस एक यानी कि चौबीस हम लिख सकते हैं, चौबीस को छह चौके चौबीस यानी कि दो रूट छह भी इसे लिख सकते हैं, यानी कि एस एन या एन एस कितना हो गया तो दो रूट छह हो गया, क्योंकि चौबीस को लिख सकते हैं चार गुना छह, चार का वर्गमूल दो, यानी कि रूट छह वैसे ही रहेगा, दो रूट छह। अब आपका एस एन कितना हो गया, दो रूट छह। यहां से देखिए ध्यान से, एस एन हमें प्राप्त हो गया, एस कहाँ है ये, और एन क्या है ये, मतलब यहां से यहाँ की लंबाई कितना हो गई दो रूट छह। और एम और एन हमें पहले ही पता था, एम एन कितना पहले पता है, एक पता है, ये कितना है एक, जैसे ये आपका एक है तो ये भी आपका एक है।
यानी कि that means कहने का मतलब हमें क्या चाहिए, एम एस चाहिए, तो एम एस इस प्रकार से निकाल सकते हैं। एम एस हमें चाहिए तो एस एन में से एम एन को घटा देंगे, यानी कि एस एन में से एम एन को घटा देंगे, यानी कि दो रूट छह में से एक को घटाना होगा। यही आपके प्रश्न का आंसर होगा, इतना सेंटीमीटर जो ऑप्शन नंबर चौथा दिया गया है। देखिए ये आपका लंबाई हो गया दो रूट छह, ये आपका एक था, तो हमें ये चाहिए, तो दो रूट छह में से ये एक घटा देंगे तो आपका ये निकल जाएगा। That means जो पूछा जा रहा है ये कितना हो गया दो रूट छह, ये टोटल यहाँ से यहाँ की लंबाई थी और एक ये, तो ये वाला हम घटा देंगे तो इतना हमें मिल जाएगा, यानी कि माइनस एक। यही आपके प्रश्न का आंसर हो जाएगा। जो ऑप्शन नंबर कितना दिया गया है, चौथा नंबर ऑप्शन आपका आंसर है। ये बहुत ही डिटेल से हमने सॉल्यूशन दिया है, एक एक स्टेप करके आपको समझ में आ गया होगा। अगर जो नहीं समझे हैं तो फिर से वीडियो को देखिए, आपको क्लियर सौ परसेंट गारंटी के साथ कहते हैं समझ जाइएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव के आगे सिक्सटी सिक्स, यहाँ पर एक पॉइंट हमने छोड़ दिया था, वो भी आपको बता देते हैं कि ये लंबाई आपका कितना हमने निकाला, एक सेंटीमीटर निकाला था, तो ये भी लंबाई आपका एक सेंटीमीटर होगा क्योंकि ओ एन और एम पी आपस में बराबर है। यानी कि ये आपका हो गया, देखिए ओ पी हमने निकाला था एक सेंटीमीटर, तो एम एन भी एक सेंटीमीटर हमने लिख दिया। ये जैसे एक सेंटीमीटर तो ये भी एक सेंटीमीटर, यानी कि ये आपका पूरा क्या बन रहा था यहाँ पर स्क्वायर बन रहा था। तो इसमें कोई भी डाउट आपको नहीं होना चाहिए। अगर जो किन्हीं को यहाँ पर प्रॉब्लम है तो हम यहाँ पर एक्सप्लेन करके लिख दिए हैं कि ओपी आपका वही लेंथ होगा एक सेंटीमीटर जो आपका एम एन है, यानी कि ओपी एक है तो एम एन भी एक। उसी प्रकार से हमने ओ एन को एक निकाला तो ये भी आपका एक होगा। अगर जो ये आपका डॉट रहेगा तो ये भी क्लियर हो गया होगा। इसके बाद देखिए question number sixty six, question number देखिए सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी फाइव अभी बताए हैं, वो भी आपका सीजीएल मेंस का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, आपको टफ लगा होगा लेकिन बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है। उसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स जो पूछा गया है S S C C G L tier two C B E परीक्षा बीस फरवरी दो हज़ार अठारह का, ये भी सीजीएल मेंस का ही क्वेश्चन है। सीजीएल मेंस का एग्जाम अभी होने ही वाला है, तो आपको पता होना चाहिए कि जितना अच्छा तरह से ज्योमेट्री कंप्लीट रहेगा उतना ही मार्क्स आपको इंक्रीज होगा। ज्योमेट्री से बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्वेश्चंस का लैंग्वेज है, दी गई आकृति में पी क्यू आर एस बीस सेंटीमीटर भुजा वाला एक वर्ग है तथा एस आर को बिंदु टी तक बढ़ाया गया है। यदि क्यू टी की लंबाई पच्चीस सेंटीमीटर है तो दोनों वृत्त के केंद्र ओ वन तथा ओ टू के मध्य की दूरी सेंटीमीटर में बताइए। ये आपका क्वेश्चन है। तो देखिए इसको हम बनाने जा रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको समझाते हैं कि पी क्यू आर एस आपका वर्ग है और वर्ग की भुजा बीस सेंटीमीटर, चतुर्भुज पी क्यू आर एस की भुजा बीस सेंटीमीटर दिया है, यानी कि ये आपका बीस बीस सेंटीमीटर का क्या है, भुजा है। ये भी आपका क्या है, बीस सेंटीमीटर है। यहाँ पर इस प्रकार से हम दिखा देते हैं समझने के लिए, ये कितना है, बीस सेंटीमीटर है। Q R, S R, S P और पी क्यू, क्योंकि वर्ग की चारों भुजा बराबर होती है। और पहला वृत्त ये है वर्ग के अंदर जिसका केंद्र ओ वन है, दूसरा वृत्त समकोण त्रिभुज क्यू आर टी के अंदर है जिसका दूसरा केंद्र यानी कि केंद्र है ओ टू। पहला वृत्त का केंद्र ओ वन, दूसरा वृत्त का केंद्र ओ टू। और ये जो वर्ग है तो वर्ग के बिंदु आर को टी तक किस प्रकार से बढ़ाया है, तो ये आपका समकोण त्रिभुज बना है राइट एंगल ट्रायंगल, जिसके अंदर में ये आपका सर्किल है जिसका केंद्र ओ टू है। क्वेश्चन में दिया है क्यू टी कितना है, यानी कि इस जो यानी कि त्रिभुज क्यू आर टी ये समकोण त्रिभुज आपका है, तो इसका जो ये क्यू टी की लंबाई दिया है कितना देख सकते हैं पच्चीस सेंटीमीटर, यानी कि कर्ण बोल सकते हैं हम, ये कितना दिया है पच्चीस। तो अगर जो आपसे इसका इस यानी कि जो वृत्त है इसका रेडियस पूछता तो आप जानते हैं क्या हो जाएगा, पच्चीस का आधा यानी कि साढ़े बारह सेंटीमीटर। लेकिन ये क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन है ओ वन और ओ टू के बीच की दूरी, तो हमने इस प्रकार से इसे मिला दिया, मतलब ये आपको निकालना है ओ वन ओ टू निकालना है। और यहां से हमने ओ वन से ये इस प्रकार से लंब डाला, और आप जानते हैं कि ये केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब एक प्रकार से आपका जीवा तो नहीं है, लेकिन ये आपका क्या है यहाँ पर बन रहा है टेंजेंट यानी कि स्पर्श रेखा। तो केंद्र से स्पर्श रेखा के बीच भी आपका जो ये कोण बनता है नब्बे डिग्री का होता है, यानी कि केंद्र से स्पर्श रेखा का जो यानी कि ये दोनों लाइन हुआ नब्बे डिग्री पर होती है। उसी प्रकार से यहाँ पर भी हमने कर दिया, ये आपका स्पर्श रेखा टेंजेंट है, केंद्र से इस प्रकार से एक लाइन खींचा तो आपका यहाँ पर नब्बे डिग्री का एंगल बनेगा, इसमें तो कोई भी डाउट नहीं होगा। यानी कि यहाँ से फिर हमने इस प्रकार से ये पॉइंट मिलाया, यहाँ पर हम कुछ भी नाम दे देते हैं, मान लीजिए कि यहाँ पर नाम दे दिया एल, कोई भी जो इसमें नहीं लिखे हैं। तो देखिए अब क्या करना है, आपको निकालना है ओ वन और ओ टू के बीच की दूरी। कैसे निकालते हैं जो देखिए बहुत ही इजी कंसेप्ट है। आपको ट्रिपलेट पता होगा तीन चार पांच होता है, तो ये लंबाई आपको कितना दिया है पच्चीस दे दिया है, ये आपको पच्चीस दे दिया है, यानी कि कर्ण कितना है पच्चीस, तो पच्चीस कैसे आता है तीन चार पांच से, यानी कि पांच से गुना किया गया है, यानी कि पंद्रह बीस और पच्चीस होगा। तो ये तो पच्चीस है, ये आपका बीस है, that means कहने का मतलब ये आपका कितना होगा पंद्रह होगा, क्योंकि ट्रिपलेट होता है। पंद्रह बीस पच्चीस, जैसे तीन चार पांच, तो इसमें पांच से गुना करने पर पंद्रह बीस पच्चीस होता है, यानी कि ये क्यूटी तो आपको पच्चीस दिया ही है, क्यू आर भी बीस दिया है क्योंकि ये वर्ग की भुजा बीस दिया है तो क्यू आर भी बीस हो गया। तो ऑटोमेटिक आप बगैर निकाले ही बना सकते हैं कि आर टी कितना हो गया पंद्रह। या अगर जो आपको संतुष्टि नहीं है तो आप आर टी इस प्रकार से निकाल सकते हैं, रूट अंडर पच्चीस का स्क्वायर और माइनस ये बीस का स्क्वायर, तो पच्चीस का स्क्वायर छह सौ पच्चीस, बीस का स्क्वायर चार सौ, छह सौ पच्चीस में से चार सौ घटाइएगा तो दो सौ पच्चीस होगा, दो सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना हो जाएगा पंद्रह, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। अब देखिए क्या करना है, हमें ये लंबाई अगर जो निकाल लें तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो देखिए ये आपको पता होगा, यानी कि इस प्रकार से ये लंब डाला गया है, ये आप ऐसे भी देख सकते हैं। देखिए ये क्यू आर, उसी प्रकार से पी एस कितना है बीस सेंटीमीटर, क्योंकि वर्ग की चारों भुजा बराबर होती है और ये केंद्र है जो यानी कि बीच में है, तो ये बीच में है, कहने का मतलब ये इसके ऊपर दस सेंटीमीटर और इसके नीचे दस सेंटीमीटर इस प्रकार से। उसी प्रकार से यहाँ जो इस प्रकार से हुआ तो ये भी आपका इधर कितना हो गया दस सेंटीमीटर, और ये पंद्रह है तो ये पंद्रह है, ओबियस है कि इतना आपका पांच है और ये आपका दस है, इस प्रकार से यानी कि ये लंबाई आपका कितना हो गया पांच है और ये लंबाई कितना है तो दस है। That means दस और पांच, ये टोटल यहां से यहां तक कितना हो गई पंद्रह, ये आपका कितना हो गया पंद्रह। और ये देखिए ये लंबाई कितना होगा, तो ये लंबाई आपको निकालना है। ये लंबाई अगर जो हम निकाल लेंगे तो हो जाएगा, ये भी हम निकाल लेंगे कैसे, तो देखिए ये पूरा पूरा यहाँ से यहाँ तक कितना है देख सकते हैं, ये आपका बीस है तो यहाँ से यहाँ तक दस होगा, क्योंकि बीच में केंद्र है तो केंद्र से ऊपर और केंद्र से नीचे यानी कि बराबर दूरी होगी, इस कारण से भी। और ये आपका दस है तो ये आपका अगर जो मिडिल पॉइंट है तो ये पांच पांच हो जाएगा इस प्रकार से, यानी कि ये पांच और ये भी आपका पांच। तो अब इस त्रिभुज में हम अगर जो देखेंगे तो ये आपको निकालना है कर्ण, तो कर्ण बराबर डायरेक्ट लिख सकते हैं पांच का स्क्वायर प्लस पंद्रह का स्क्वायर या पंद्रह का स्क्वायर प्लस पांच का स्क्वायर। तो पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस, दो सौ पच्चीस और पच्चीस जोड़ेंगे दो सौ पचास, दो सौ पचास को पच्चीस गुना दस लिखेंगे, पच्चीस का वर्गमूल पांच, दस को इसी प्रकार से रहने देंगे रूट में, इतना सेंटीमीटर। और ये आपका ऑप्शन नंबर देखिए क्वेश्चन नंबर छियासठ का ऑप्शन नंबर पांच रूट दस एक नंबर ऑप्शन दिया गया है। इसमें हमने थोड़ा शॉर्टकट यहाँ पर यूज किया है कि ये आपका दस हो गया, ये आपका पांच हो गया, ये अप्रोच हम शॉर्टकट यूज किए हैं। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर छियासठ के बाद सड़सठ नंबर क्वेश्चन नंबर देखिए sixty seven, sixty seven number question आपको देखना चाहिए स्क्रीन पर इस प्रकार का आपको डायग्राम बना हुआ होगा। देखिए क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं, दी गई आकृति में एम एन ओ पी छह सेंटीमीटर भुजा वाला एक वर्ग है तो वृत्त की त्रिज्या सेंटीमीटर में क्या होगी। ये देखिए M N Q P, M N Q P नहीं, एम एन क्या लिखा है ओ पी लिखा है, तो यहाँ पर हम क्यू की जगह पर ओ कर देते हैं। एम एन ओ पी आपका इस प्रकार से वर्ग है और वर्ग की भुजा एम एन छह, उसी प्रकार से एन ओ छह और ओ पी छह और इस प्रकार से एम पी या पी एम भी छह सेंटीमीटर है, यानी कि चारों भुजा वर्ग की बराबर है। आपको पता होना चाहिए, ओबियस बात है, सभी को मालूम होगा वर्ग की चारों भुजा बराबर होती है। अब हमें कंस्ट्रक्शन करके आपको बताना है कि इसका रेडियस कितना होगा। तो देखिए यहाँ पर हम आपको दूसरा पेन से, यानी कि यहाँ पर हमने ब्लू से लिखा है, मान लीजिए कि दूसरा कलर से समझा रहे हैं ताकि आपको ज्यादा क्लियर होगा। देखिए ध्यान से, ये सबसे पहले क्या करना है कंस्ट्रक्शन, आपको पता होगा कि ये पूरा वृत्त का जो यहाँ पर से देख सकते हैं ओ एन या पी एम या एम एन या पी ओ छह सेंटीमीटर है। तो अगर जो मिडिल पॉइंट यहाँ पर ये समझेंगे, ये मिडिल पॉइंट और ये आपका तो वृत्त का सेंटर है यानी कि केंद्र है, और ये आपका इस प्रकार से मिडिल पॉइंट हो गया। तो ये छह सेंटीमीटर पूरा है, तो यहाँ से यहाँ की लंबाई कितना हो जाएगी तीन सेंटीमीटर, और ये भी यहाँ से यहाँ की लंबाई तीन सेंटीमीटर। उसी प्रकार से ये भी आपका तीन होगा, इसके नीचे मतलब ये वाला तीन सेंटीमीटर होगा, और इसके ऊपर ये वाला भी आपका कितना हो जाएगा इस प्रकार से, यानी कि यहाँ से यहाँ की लंबाई कितना तीन सेंटीमीटर, और यहाँ से यहाँ की लंबाई भी आपका तीन सेंटीमीटर। इस प्रकार से हम यहाँ से मिला देते हैं। अब देखिए क्या करना है आपको, ये मिलाने के बाद ये आपका वृत्त का सेंटर था, तो ये यहाँ से सेंटर से वृत्त के परिधि पर कोई भी बिंदु ये आपका रेडियस हो जाएगा, पता होगा। उसी प्रकार से ये हम यहाँ पर से अगर जो मिलावेंगे तो ये भी आपका रेडियस हो जाएगा। ये टोटल आपका क्या है, यहाँ से यहाँ तक की लंबाई कितना है पूरा आपका, जैसे ये एम एन आपका छह है, उसी प्रकार से ये आपका भी छह है। अगर जो हम यहाँ नाम देना चाहें तो नाम मान लीजिए कि यहाँ पर एल हम देते हैं, ये नाम हमने एल दिया और ये नाम हमने यहाँ एम दिया। जैसे एम एन आपका छह सेंटीमीटर है तो एम एन बराबर क्या होगा आपका, एम एन बराबर आपका हो जाएगा यानी कि ये एल एम, एम एन बराबर हो जाएगा एल एम, ये भी आपका छह सेंटीमीटर का हो जाएगा। इसमें कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। ये पूरा छह है, यहां से यहां तक तो आपका वृत्त की त्रिज्या है, ये पूरा यहां से यहां छह है, तो ये वाला लंबाई कितना हो जाएगा छह माइनस are हो जाएगा। अब देखिए क्या करना है, ये भी तीन हो गया। इस ट्रायंगल में देखते हैं, इस ट्रायंगल में आपको ध्यान से देखना है, यानी कि यहाँ पर हमने एल नाम दिया है, तो देखिए यानी कि त्रिभुज का नाम दे देते हैं पी एल सी, त्रिभुज पी एल सी। इसमें आपको पता होगा कि पी एल सी कौन है जो कितना है नब्बे डिग्री का है, तो पाइथागोरस यूज करते हैं। ये आपका नब्बे डिग्री के सामने वाले भुजा कर्ण हो गई, यानी कि आर स्क्वायर बराबर ये छह माइनस are का स्क्वायर आधार स्क्वायर और प्लस ये लंब का स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर, तो आर स्क्वायर बराबर ये छह का स्क्वायर छत्तीस प्लस are square और माइनस बारह आर होगा। ये माइनस बी का होल स्क्वायर में ब्रेक कर सकते हैं आप। अब देखिए आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और छत्तीस नौ पैंतालीस, that means कहने का मतलब माइनस बारह आर इधर आएगा तो प्लस बारह आर हो जाएगा, ये आपका फोर्टी फाइव और आर बराबर हो जाएगा पैंतालीस बटा बारह। कैंसिल कर सकते हैं, चार तिया बारह, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह बटा चार, तो पंद्रह बटा चार है, इसको आप डेसिमल में करेंगे तो डेसिमल में कैसे करेंगे, तो देखिए नीचे हम दस, सौ या एक हजार कर सकते हैं। चार से कितना गुना करने पर सौ तो हो सकता है, पच्चीस से गुना कर देते हैं तो ऊपर भी पच्चीस से कर देंगे तो कितना हो जाएगा पंद्रह पच्चीस पचहत्तर के पांच बाकी सात, पंद्रह दूनी तीस, सात सैंतीस और नीचे सौ, यानी कि दो अंक पर डेसिमल दे देंगे तो three point seven five centimetre आपके प्रश्न का आंसर होगा वृत्त की ये त्रिज्या। तो त्रिज्या ही पूछा जा रहा था, तो देखिए कौन सा ऑप्शन है, सड़सठ का तीन दशमलव सात पांच ऑप्शन नंबर दिया गया है, दो नंबर ऑप्शन। इसके बाद देखिए next question, question number sixty seven के बाद सिक्सटी एट।
क्वेश्चन नंबर देखिए अड़सठ, अड़सठ नंबर क्वेश्चन आपका दिया गया है। दी गई आकृति में, मतलब जितना भी क्वेश्चंस आज करा रहे हैं सभी का डायग्राम आपको स्क्रीन पर बना हुआ मिल रहा होगा क्वेश्चंस में, क्योंकि सारा क्वेश्चंस SSC CGL मेंस का है। ये भी क्वेश्चंस आपका उसी दिन पूछा गया था, देख सकते हैं S S C C G L tier two C B E परीक्षा बीस फरवरी दो हज़ार अठारह का। लगातार तीन चार क्वेश्चन हम करा रहे हैं जो आपका एक ही दिन का है। बीस फरवरी दो हज़ार अठारह का एसएससी सीजीएल मेंस वाला क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ये आपका है कितना, अड़सठ, सड़सठ भी आपका बीस फरवरी दो हज़ार अठारह का था, छियासठ भी बीस फरवरी दो हज़ार अठारह का था और पैंसठ भी बीस फरवरी दो हज़ार अठारह का ही था। That means कहने का मतलब जितना भी क्वेश्चंस आज करा रहे हैं पैंसठ से लेकर अड़सठ तक जो अभी कराने जा रहे हैं सारे क्वेश्चंस एक ही दिन बीस फरवरी दो हज़ार अठारह एसएससी सीजीएल मेंस में पूछा गया था। देखिए इसका आपको सबसे बेस्ट सॉल्यूशन दे रहे हैं। क्वेश्चंस है, दी गई आकृति में P वृत्त का केंद्र है, ये कोई सर्किल है जिसका सेंटर P है। आगे क्वेश्चंस में लिखा है यदि Q S बराबर P R, Q S बराबर P R दिया है तो कोण आर एस पी का कोण टी पी आर से क्या अनुपात है, कोण आर एस पी अनुपात कोण टी पी आर पूछ रहा है। ये हमने यहाँ पर क्वेश्चंस का शॉर्ट फॉर्म लिख दिया है। अब देखिए दूसरा पेन से आपको बताते हैं, यानी कि इस ब्लैक कलर से देखिए क्या दिया है, पी एस बराबर पी आर, ये आपका केंद्र है, इसमें तो कोई भी डाउट नहीं होगा, वृत्त का केंद्र P है। क्यू एस बराबर पी आर, क्यू एस कहाँ है आपका, क्यू आर एस मतलब ये भुजा पी आर, पी आर क्या है ये है, मतलब ये दोनों भुजा, मतलब ये भुजा की लंबाई और ये भुजा की लंबाई आपस में बराबर दिया है, ये क्वेश्चंस में दिया है। अब आप जानते हैं कि केंद्र से परिधि पर जो भी लाइन खींचते हैं ये आपका रेडियस होता है, तो ये भी आपका रेडियस है। तो ये आप जानते हैं कि दोनों आर आर है तो ये भुजा इसके भी बराबर हो जाएगी, that means कहने का मतलब ये भी आपस में बराबर है, यानी कि क्यू एस बराबर पी आर तो क्वेश्चंस में दिया था और यहाँ पर ये दोनों आपका रेडियस हो गया, जिस कारण से क्यू पी या पी क्यू भी इसी के बराबर हो जाएगा, यानी कि सभी ये सभी आपका रेडियस के बराबर होगा। ये आर आर तो इसे भी हम आर ही लिख देते हैं समझने के लिए, क्योंकि ये वृत्त की त्रिज्या है, ये वृत्त की त्रिज्या है और ये इसके बराबर है, मतलब ये भी त्रिज्या की लंबाई के बराबर है समझने के लिए। अब देखिए आपको पता होगा कि ये समबाहु त्रिभुज बन समद्विबाहु त्रिभुज बन रहा है, कैसे, क्योंकि इसकी दो भुजा आपस में बराबर है तो दोनों इसके सम्मुख कोण, इसके सम्मुख कोण ये, इसके सम्मुख कोण ये, ये आपस में बराबर होंगे। इसके बाद देखिए ये आपका कितना है आर है, ये भी आपका आर है। तो देखिए इस ट्रायंगल में पहले देख लेते हैं, इस ट्रायंगल में भी सम्मुख भुजा के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, यानी कि इस आर भुजा के सम्मुख कोण ये वाला होगा और इस आर भुजा के सम्मुख कोण ये वाला होगा, ये दोनों आपस में बराबर होंगे। अगर जो बराबर है तो मान लेंगे कि ये आपका x है तो ये भी आपका x है। इसके बाद देखिए ध्यान से क्या करना है, ये x तो ये x। अब आप जानते हैं इस प्रकार से एक थ्योरम के अनुसार कि ये जो बाह्य कोण होता है सुदूरांतः कोणों को योगफल के बराबर होता है। अगर जो ये आपका x है, ये x है तो x plus x ये कितना हो जाएगा टू एक्स। अगर जो ये x है ये y है तो ये हो जाता है x plus Y.
उसी प्रकार से अगर जो इस ट्रायंगल में हम देखें तो ये आपका बाह्य कोण बन रहा है ना, तो ये x ये x, क्यों हमने x x लिखा, क्योंकि ये आर आर है यानी कि दो भुजा बराबर है, तो ये दोनों कोण भी आपका बराबर होगा, ये x तो ये भी x, ये बाई मानेंगे तो ये भी बाई मानेंगे तो यहाँ पर टू बाई हो जाएगा, हम x x माने हैं तो ये टू एक्स हो जाएगा, ज्यादातर x ही मानकर बनाते हैं। अब देखिए ये आप थीटा भी मान सकते हैं, उसमें कोई भी डाउट नहीं, तो थीटा थीटा मानेंगे तो ये टू थीटा हो जाएगा। अब देखिए क्या करना है, अब इस ट्रायंगल में देखेंगे मतलब पी क्यू आर में, तो ये कोण और ये कोण बराबर है, ये टू एक्स तो ये वाला भी टू एक्स, तो इस त्रिभुज में टोटल एक सौ अस्सी डिग्री होना चाहिए, ये दोनों मिलाकर दो दो चार एक्स हो गया, तो ये वाला कितना होगा, ये वाला एंगल होना चाहिए एक सौ अस्सी माइनस चार एक्स, ये वाला कितना होगा एक सौ अस्सी माइनस चार एक्स। इसमें कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए क्योंकि टोटल आपका कितना होता है एक सौ अस्सी डिग्री होता है, मतलब इस ट्रायंगल में कितना होना चाहिए total sum of angles P Q R is equal to one eighty degree, जिसमें से already two x two x four x हो गया, तो ये वाला कितना होगा एक सौ अस्सी माइनस फोर एक्स। अब देखिए आप जानते हैं कि एक रैखिक युग्म बनाता है इस प्रकार से ये, तो ये भी आपका एक सौ अस्सी डिग्री होना चाहिए। तो यहाँ देखिए ये वाला x है, ये वाला एक सौ अस्सी माइनस एक्स है, तो ये वाला कोण हम निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, तो ध्यान से आपको समझना है। ये आपको टोटल यानी कि ये लाइन इस प्रकार से था, ये वाला लाइन कैसे था, ये वाला लाइन इस प्रकार से आपका है, मतलब एस पी टी एक ही इस प्रकार से रेखा पर था, यहाँ पर ये टी था, तो इस प्रकार से ये यहाँ पर पूरा एक सौ अस्सी डिग्री होगा। ये आपका पहले से कितना है, ये x है, ये x है, ये एक सौ अस्सी माइनस एक्स है, तो ये वाला हम निकाल सकते हैं। इसका नाम दे देते हैं, देखिए इसका नाम दे रहे हैं एस पी, या यहां से देते हैं नाम आर पी टी, ये नाम भी हम दे सकते हैं, या टी पी आर, इस कोण का हम नाम लिख रहे हैं। तो यहाँ पर हम नाम लिखते हैं, देखिए T P R, T P R मतलब ये कोण के बारे में, तो कितना होगा टी पी आर कितना होगा, टोटल ये लंबाई एक सौ अस्सी होता है, तो एक सौ अस्सी में से ये दोनों कोण को हम घटा देंगे, यानी कि एक सौ अस्सी माइनस एक्स और माइनस ये कितना लिखा है एक सौ अस्सी माइनस फोर एक्स। अब जो भी कैलकुलेशन करके आएगा देख सकते हैं एक सौ अस्सी माइनस एक सौ अस्सी है माइनस एक्स और माइनस एक सौ अस्सी माइनस माइनस प्लस चार एक्स, तो ये प्लस एक सौ अस्सी माइनस एक सौ अस्सी कैंसिल हो जाएगा, ये चार एक्स माइनस एक्स यानी कि तीन एक्स, तो ये भुजा की लंबाई कितना हो गई, मतलब इसका कोण कितना हो गया, कोण का माप तो थ्री एक्स डिग्री, डिग्री में हम नहीं लिखे मतलब समझना है डिग्री में है, तो ये थ्री एक्स हो गया। आपको पूछ क्या रहा था, देखिए R S P, R S P कहाँ है, देखिए आर एस पी मतलब ये वाला कोण पूछा जा रहा था, तो ये एक्स अनुपात टी पी आर, तो देखिए टी पी आर मतलब ये वाला कोण यानी कि थ्री एक्स, तो एक अनुपात तीन आपके प्रश्न का आंसर हो जाएगा, एक्स एक्स कैंसिल करेंगे तो तो एक अनुपात तीन आपका कौन सा ऑप्शन है, देखिए सीजीएल में बीस फरवरी दो हजार अठारह का क्वेश्चन है, आपका ऑप्शन नंबर एक अनुपात तीन, ये अड़सठ का तीन नंबर ऑप्शन आपको दिया गया है। इसके बाद देखिए next question, question number sixty nine.
उनहत्तर नंबर क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, शॉर्ट वीडियो ही कर रहे हैं क्योंकि वीडियो पर ज्यादा व्यूज नहीं आता है, इसलिए नेक्स्ट वीडियो उनहत्तर नंबर से स्टार्ट होगा। तो इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये जो आपका बुक है एसएससी किरण दस हजार पांच सौ प्लस और बाई सिटी बुक पचहत्तर पच्चीस प्लस, दोनों से हम सोल्यूशन देने जा रहे हैं। आपको पता होगा एक न्यू बुक एनटीपीसी का आया है जो आरआरबी एनटीपीसी दो हज़ार उन्नीस का एग्जाम हुआ था अट्ठाईस दिसंबर से, उसमें टोटल एक सौ पच्चीस सेट्स में एग्जाम हुआ है। तो वॉल्यूम वन, टू और थ्री, यानी कि वॉल्यूम टू को हम करा रहे हैं, वॉल्यूम थ्री भी अब पब्लिक हो गया है, मतलब आ गया है यानी कि मार्केट में, तो वो बुक भी हम मंगा लेंगे, ऑनलाइन कर दिए हैं। तो एक या दो सेट वाला वीडियो डेली आपको मिलेगा, जैसे आज, और डेली टाइम हम यानी कि ग्यारह बजे रखे हैं, ग्यारह बजे आपको डेली एनटीपीसी सेट मिल जाएगा प्रीवियस ईयर वाला, जो पिछला वर्ष एग्जाम हुआ था यानी कि एनटीपीसी एग्जाम दो हज़ार उन्नीस वाला। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिए सेट वाला भी, क्योंकि सेट्स करने से आपका सारे चैप्टर पर कमांड रहते हैं। ऐसे सिर्फ एक ही चैप्टर दो चैप्टर आपका कमांड रहेगा या स्ट्रांग रहेगा, और जब सेट प्रैक्टिस कीजिएगा तो सारे चैप्टर पर आपका ध्यान रहेगा। तो सेट प्रैक्टिस जरूर कीजिए। आपको इसमें यानी कि जो भी डाउट हो तो मुझसे जरूर पूछे कमेंट्स बॉक्स में, और कमेंट्स वीडियो देखने के बाद जरूर करें, और ज्यादा वीडियो को आप शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, और चैनल को भी शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब जरूर कर ले क्योंकि नेक्स्ट वीडियो होगा तो आप सबसे पहले उसे देख पाएंगे, नोटिफिकेशन आपके मोबाइल।